हाय डियर स्टूडेंट्स, कैसे हो आप सब। तो लास्ट क्लास में हमने अपने इस क्वेश्चन तक बात कर ली थी। अब इस क्वेश्चन के अंदर क्या था कि हमें बताना था कि valid version of MS Office कौन सा है। तो यहाँ पर हमारा जो ऑफिस विस्टा है केवल उसको छोड़कर बाकी सारे हमारे क्या है, valid version of window Microsoft Office हैं सारे के सारे, यानी कि वर्ड के सारे के सारे वर्जन हमारे यहाँ पर वैलिड हैं। इनके अलावा कुछ वर्ड के हमारे 2010 हो गया, ठीक है, 2010 हो गया, 2013 हो गया, 2016 हो गया, फिर उसके बाद हमारा क्या आया है 365। तो ये जो 13 है, ये 16 है या 2010 है, ये भी हमारे वर्जन्स हैं किसके, वर्ड के। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। By default on which page the header और द फुटर इज प्रिंटेड। अब हेडर फुटर की बात करी थी हमने, तो हमने बताया था कि जो टॉप के अंदर एक मार्जिन छोड़ा जाता है उसको हम क्या कह देते हैं, इसको हेडर कहते हैं। इस पेज के ऊपर ये क्या है हमारा हेडर। ऐसे ही जब बॉटम के अंदर हम मार्जिन छोड़ते हैं तो उसको हम क्या कहते हैं, फुटर कहते हैं। अब इस हेडर और फुटर के अंदर हम अपनी इंफॉर्मेशन जो जो इन्फो हम शेयर करना चाहते हैं या प्रिंट करना चाहते हैं या फिर विजिबल करना चाहते हैं उसको हम यहाँ पर डालते हैं। जैसे कि अगर मैं कहूँ यहाँ पे आप अपना कॉन्टैक्ट नंबर डाल सकते हो, अपना नेम डाल सकते हो या फिर अपने प्रोजेक्ट का टाइटल डाल सकते हो। तो जब यहाँ पर एक पेज के ऊपर आप इसको डालोगे तो ये सारे के सारे पेजेस, जितने भी पेजेस आपके उस डॉक्यूमेंट के अंदर होंगे उन सब के ऊपर ये क्या होगा, विजिबल होगा। ऐसे ही जब फुटर के अंदर आप क्या कर सकते हो, पेज नंबर डाल सकते हो, अपना एनरोलमेंट नंबर डाल सकते हो, रोल नंबर डाल सकते हो। ये सारे काम आप किसके अंदर करते हो, फुटर के अंदर करते हो। अब आपने एक जगह इसको इंसर्ट किया है, लेकिन ये आपको कहाँ विजिबल होगा, ये ये आपको सभी पेजेस के ऊपर बाय डिफ़ॉल्ट विजिबल होगा। अगर मैं यहाँ पर हेडर डाल रहा हूँ और ये फुटर डाल रहा हूँ और नेक्स्ट पेज पे चला जाता हूँ तो ये हमेशा हमारा नेक्स्ट पेज के ऊपर भी ऐसे ही शो होगा। ठीक है, ये हेडर हो गया, ये फुटर हो गया, यहाँ पे मैंने पेज नंबर डाला था और यहाँ पर मैंने अपना कॉन्टैक्ट नंबर डाला था। तो second page, third page, fourth page, हर पेज के ऊपर हमारा हेडर फुटर आता है। तो इसका ऑप्शन हो गया आंसर नंबर सी। तो सी ऑप्शन इसके लिए करेक्ट आंसर हो गया। इतनी बात सबको क्लियर हो गई कि हेडर फुटर क्या होता है। अब कहते हैं कि where can you find the horizontal split bar. अब ये कहता है कि जो स्प्लिट बार है उसको कहाँ फाइंड कर सकते हो। तो हम सबको पता है कि जो वर्टिकल बार होता है हमारा वो कहाँ पर होता है, यहाँ पर, ठीक है। ये वर्टिकल बार हमारा कहाँ पे होता है, यहाँ पर। अब वर्टिकल का मतलब क्या होता है, खड़ा हुआ, इसका मतलब कि ये हमारा वर्टिकल स्क्रॉल बार, और जस्ट इसके ऊपर जो बार होता है उसको क्या कह देते हैं हम, हॉरिजॉन्टल स्प्लिट बार। तो इसका आंसर हो जाएगा on the top of vertical scroll bar. Vertical scroll bar के टॉप में कुछ यहाँ पर पोजीशन होता है ये, तो इसको हम क्या कह देते हैं, हॉरिजॉन्टल स्प्लिट बार, जो स्प्लिट करता है हमारे रिबन को, हमारे टैब्स को, किससे, हमारी मेन बॉडी जो हमारा डॉक्यूमेंट जिसके अंदर टाइप करेंगे उसको, उससे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कंट्रोल प्लस जी। अब ये कहता है कि कंट्रोल प्लस जी हम कहाँ पे यूज़ करते हैं, तो कंट्रोल प्लस जी का यूज़ हम किसके लिए करते हैं भैया, गो टू टैब को एक्टिवेट करने के लिए। अगर हम कंट्रोल प्लस जी प्रेस कर देंगे तो हमारे पास जो बॉक्स खुल के आएगा, जो डायलॉग बॉक्स खुल के आएगा, तो उसके अंदर जो गो टू होगा वो हमारा इसके अंदर एक्टिवेट होगा। कैसे, अगर मैं कंट्रोल प्लस जी यहाँ पे कर दूँ तो यहाँ पर देखोगे आप कि यहाँ पर जो ये यहाँ पर देख रहे हो आप कि यहाँ पर जो गो टू लिखा है वो हमारा क्या है, इसके अंदर पहले से एक्टिवेट है, यानी कि उसके ऊपर क्लिक इवेंट हमारी पहले से ओकर है। अगर हमने यहाँ पर क्या दबाया है, कंट्रोल प्लस जी, ऐसे ही, ठीक है, अगर मैं ऐसे ही यहाँ पे क्या दबा दूँ, कंट्रोल प्लस में एफ दबा दूँ, तो जो मेरे पास फाइंड एंड रिप्लेस का बॉक्स खुल के आएगा, डायलॉग बॉक्स, उसके अंदर मेरे पास क्या ओपन मिलेगा, वो मिलेगा मुझे फाइंड, ठीक है। अगर मैं ऐसे ही यहाँ पे कंट्रोल प्लस एच दबा दूंगा तो यहाँ पर मेरा क्या मिलेगा, मेरे को ओपन रिप्लेस, ठीक है। तो हर अलग-अलग शॉर्टकट की से अलग-अलग ऑप्शंस हमारे सामने ओपन होकर आते हैं। अब यहाँ पर कंट्रोल प्लस जी की बात करी है तो ये हमारा क्या काम कर रहा है, ये हमारा काम कर रहा है गो टू बॉक्स को ओपन करके देने का। Open page setup dialog box activate किसको कर देता है, यानी कि ओपन किसको करके देता है, गो टू टैब को, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर इसका क्या हो गया हमारा, open find and replace dialog box with activating go to tab. Find and replace के अंदर था तो ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो गया। अब क्या कह रहा है कि शॉर्टकट कंट्रोल प्लस एफ इसका यूज हम कहाँ पे करते हैं, तो ये क्या होता है हमारा फाइंड के लिए होता है। अब फाइंड ढूंढना पड़ेगा हमें कि ये फाइंड हमारा कहाँ पर आएगा। तो बॉक्स ओपन, बॉक्स जो ओपन होगा वो कौन सा होगा, find and replace dialog box open हो गया। अब उसके अंदर जो एक्टिवेटेड बटन होगा, टैब होगा, वो हमारा क्या होगा, फाइंड टैब होगा। करके दिखाया था अभी आपको थोड़ी देर पहले। तो ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है।
अब क्या कहता है कि कंट्रोल प्लस में एच, कंट्रोल प्लस में एच अगर हम प्रेस करते हैं तो हमारा कौन सा डायलॉग बॉक्स ओपन होगा? तो डायलॉग बॉक्स तो हमारा find and replace dialog box he open होगा, लेकिन अब इसके अंदर टैब कौन सी ओपन होगी? फाइंड वाली होगी, रिप्लेस वाली होगी या फिर गो टू वाली होगी? अब आप बताओगे मुझे कि इसके अंदर अगर मैं एच प्रेस करता हूँ तो जो टैब ओपन होने वाली है अब आपके सामने, तो वो कौन सी होगी? फाइंड वाली तो कंट्रोल प्लस एफ से थी, गो टू वाली तो कंट्रोल प्लस जी से थी, तो रिप्लेस वाली किससे ओपन होगी? वो होगी हमारी कंट्रोल प्लस में एच से। तो कंट्रोल प्लस एच से हम किसको यूज़ कर लेंगे? Open find and replace with the activating replace tab, यानी कि ए ऑप्शन ही इसका सही आंसर हो जाएगा। Shortcut control plus P, control plus P, control plus P से करके हम क्या करते हैं? कंट्रोल प्लस पी से हम क्या करते हैं? प्रिंट कमांड देते हैं। कंट्रोल प्लस पी से हम क्या करते हैं? प्रिंट कमांड देते हैं। तो ओपन प्रिंट डायलॉग बॉक्स, ये क्या करेगा? हमारे जो डायलॉग बॉक्स यानी कि जो हमारे सामने दूसरा बॉक्स ओपन होके आता है, ठीक है, उसको हम क्या कह देते हैं? डायलॉग बॉक्स कहते हैं। जैसे कि अगर मैं यहाँ पर मेलिंग पे क्लिक करता हूँ और इसके अंदर कुछ सिलेक्ट कर लेता हूँ तो जो बॉक्स, जो नई विंडो खुल के आती है हमारे सामने सब मेनू की, उसको हमने क्या कहा है यहाँ पर? बॉक्स कहा है। अब बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो ये क्या कहता है कि शॉर्टकट कंट्रोल प्लस टी। अब टी किसके काम आता है? तो टी आता है हमारे हैंगिंग इंडेंट। अब आपने देखा होगा कि देखो ये हमारा पैराग्राफ चल रहा है, ठीक है, इस पैराग्राफ के अंदर आप क्या करना चाहते हो कि ये जो लास्ट की चार लाइंस हैं, ठीक है, ये फर्स्ट लाइन को छोड़कर जो बाकी की लाइंस हैं इनकी पोजीशन आप कहाँ से शुरू करना चाहते हो? यहाँ से। तो इस चीज़ को हम कहते हैं यहाँ पर हैंगिंग इंडेंट। जैसे ही आप कंट्रोल टी प्रेस करोगे तो ये हमारा जो टेक्स्ट है वो मूव कर जाएगा हमारा कहाँ पर? फ्रंट की तरफ, यानी कि और आगे स्लाइड कर जाएगा। अब ये टेक्स्ट हमारा कहाँ से शुरू होगा? तो ये टेक्स्ट हमारा शुरू हो जाएगा कुछ ऐसे। तो जो आगे का मार्जिन देना होता है उसको ही हम हैंगिंग इंडेंट कहते हैं। और इससे हम क्या करते हैं? हैंगिंग इंडेंट। कंट्रोल टी हमारी किसकी शॉर्टकट की है? हैंगिंग इंडेंट की। अब कहता है कि when sharing data in office the dash document is the document in which the data was first entered. जब हम डेटा को शेयर कर रहे होते हैं डॉक्यूमेंट के अंदर, यानी कि एक वर्ड फाइल से दूसरी वर्ड फाइल के अंदर हम डेटा को शेयर कर रहे हैं, तो उस टाइम पर जो हमारा डेटा है वो पहले कहाँ एंटर करता है? क्या मेन फाइल के अंदर करता है या डेस्टिनेशन पे जाता है या फिर जो ओरिजिनल फाइल होती है उसके अंदर या प्राइमरी के अंदर? तो हमारा जो मेन डेटा होता है जिस टाइम पर हम शेयर करते हैं वो हमारा डेटा जाता है सोर्स फाइल के अंदर। वो किसके अंदर जाता है?
सोर्स फाइल के अंदर। आप फाइल कह लो, डॉक्यूमेंट कर लो, सेम बात है। With which view can you see how text and graphics will appear on the printed page. अब ये कहता है कि कौन से व्यू से हमें पता चलेगा कि जो ग्राफिक्स या टेक्स्ट है हमारे पेज के ऊपर वो कैसा दिखाई देगा। तो normal view, print layout view, outline view या वेब लेआउट व्यू। तो हमें अपने पेज के ऊपर अपने डॉक्यूमेंट को जब देखना होता है तो हम किसके ऊपर चले जाते हैं, प्रिंट लेआउट व्यू के ऊपर चले जाते हैं। जब हमें अपने पेज के ऊपर देखना होता है तो हम किस पे लेके जाते हैं, प्रिंट लेआउट पेज के ऊपर, ठीक है। पोर्ट्रेट एंड लैंडस्केप आर, अब एक होता है पोर्ट्रेट मोड, एक होता है हमारा लैंडस्केप, सबको पता है। पोर्ट्रेट का मतलब है कि जो डॉक्यूमेंट है हमारा वो वर्टिकली पोजीशनड है, डॉक्यूमेंट जो है हमारा वो वर्टिकली पोजीशनड है। लेकिन लैंडस्केप मोड के अंदर जो डॉक्यूमेंट होता है वो हमारा कैसा होता है, हॉरिजॉन्टली, वो होता है हमारा हॉरिजॉन्टली, यानी कि लेटा हुआ। जैसे कि अगर हम बात करें तो इसके अंदर जो प्रिंट निकल के आएगा या जो टेक्स्ट लिखा रहेगा वो हमारा रेक्टेंगल शेप के अंदर रहेगा। वहीं पे यहाँ पर जो हमारी डायमेंशन होती है वो ब्रेड्थ वाली होती है, ठीक है, पोर्ट्रेट मोड के अंदर। तो पेज की फॉर्मेट जो होती है हमारी कैसी होती है, पोर्ट्रेट वाली। लेकिन जब हमें कोई और अगर उसको एनलार्ज करके दिखाना है तो हम उसको किस में चेंज कर सकते हैं, लैंडस्केप मोड के अंदर। अब इसका आंसर क्या है कि जो पोर्ट्रेट एंड लैंडस्केप मोड हैं ये हमारे कहाँ पर होते हैं, पेज ओरिएंटेशन में होते हैं। लेआउट में जाएंगे, लेआउट में जाएंगे पेज लेआउट के अंदर, तो पेज लेआउट में हमें ये ओरिएंटेशन के अंदर मिल जाता है। पेज लेआउट के अंदर ये हमें कहाँ पे मिल जाता है, ओरिएंटेशन में। देखो जैसे ही हम लेआउट के ऊपर क्लिक करते हैं हमारा ओरिएंटेशन आ जाता है। उसके अंदर बताते हैं कि जो पेज है उसको हमें वर्टिकल पोजीशन के अंदर यूज़ करना चाहते हैं या फिर उसके ऊपर जो टेक्स्ट है उसको हम लैंडस्केप मोड के अंदर यूज़ करना चाहते हैं। इतनी बात क्लियर है। अब बात करें to verify that the note text is position correctly on the page, switch to dash view और display the document in print preview. अब यहाँ पर अब यहाँ पे क्या कह रहा है कि जो हमारा वेरी टू वेरी वेरीफाई करो कि जो नोट टेक्स्ट है उसकी पोजीशन करेक्ट है पेज पर या नहीं है। तो इसके लिए हम क्या करते हैं भैया, हम कभी भी किसी चीज़ को प्रिंट लेआउट के अंदर ही लेकर जाएंगे ताकि हमें पता चल सके कि जब हम उसको प्रिंट करेंगे तो वो क्या डॉक्यूमेंट मेरा सही से प्रिंट होगा। अगर मेरा टेक्स्ट इस लाइन से बाहर जा रहा हो या फिर वो ऊपर की तरफ शिफ्ट कर रहा है या राइट में शिफ्ट कर रहा है, इसे किससे पता चलता है, प्रिंट लेआउट से।
Which of the following is true regarding page orientation of a document. Page के जो ओरिएंटेशन की बात करी थी, ओरिएंटेशन के अंदर हमने क्या पढ़ा था, लैंडस्केप और पोर्ट्रेट, तो उनके बारे में कौन सी बात सही है। Page orientation can be changed at any time. बिल्कुल भैया, आप पेज ओरिएंटेशन को किसी भी टाइम पे चेंज कर सकते हो। पेज ओरिएंटेशन को आप किसी भी टाइम पर चेंज कर सकते हो। Page orientation of document determines by printer. नहीं, प्रिंटर डिटरमाइन नहीं करता, जो पर्सन उसको यूज़ कर रहा है वो डिटरमाइन करेगा। Page orientation must be set before start typing. नहीं, आप पहले टाइप कर सकते हो, उसके बाद अपने फॉर्मेट को यानी कि ओरिएंटेशन पेज के को आप पोर्ट्रेट मोड लेना चाहते हो, लैंडस्केप मोड लेना चाहते हो, उसको आप खुद से भी डिसाइड कर सकते हो टाइपिंग के बाद भी। Page orientation of a document can not be changed. ये कहता है कि पेज ओरिएंटेशन अगर आपने एक बार डेटा पोर्ट्रेट मोड के अंदर लिख दिया तो आप इसको चेंज करके इस मोड के लिए दोबारा से यूज़ नहीं कर सकते। तो ये बात सरासर गलत है। ऑप्शन नंबर ए इसके लिए बिल्कुल सही आंसर है। Which feature helps you to insert the content of the clipboard as text without any formatting. अब विदाउट एनी फॉर्मेटिंग अगर हमें फॉर्मेट वैसे का वैसा यूज़ करना है, दो तरीके आजकल हम देखेंगे। पहले हमें क्या मिलता था कि जो कंट्रोल प्लस हम वी करते थे, कंट्रोल कंट्रोल प्लस में वी करते थे तो उसके अंदर केवल एक पेस्ट का ऑप्शन आता था। लेकिन आज हमारे सामने क्या होता है कि अगर हमसे पूछे कि हमें फॉर्मेटिंग, जिस फॉर्मेट में हम कॉपी कर रहे हैं डेटा को, वो फॉर्मेट हमें रखना है या नहीं रखना है। अगर हम नॉर्मल फॉर्मेटिंग जो टेक्स्ट की फॉर्मेटिंग है उसी के अंदर रखना चाहते हैं तो हम क्या करते हैं, पेस्ट स्पेशल का यूज़ करते हैं। अब पेस्ट स्पेशल बताता है कि जो फॉर्मेट आप यूज़ करना चाहते हो, क्या वो वर्ड का यूज़ करना चाहते हो, HTML का यूज़ करना चाहते हो या वेब लेआउट का कोई आप फॉर्मेट यूज़ करना चाहते हो। तो यहाँ पर जो आंसर हो जाएगा वो हमारा क्या हो जाएगा, पेस्ट स्पेशल। कि हम ऐसा कौन सा फीचर है जिसके अंदर अगर हम अपने कंटेंट को इंसर्ट करें clipboard as text without any formatting. अगर हमें फॉर्मेटिंग चाहिए तो कंट्रोल प्लस वी दबाते हैं, लेकिन इसकी शॉर्टकट की क्या है वो भी देख लो। अगर हम पेस्ट स्पेशल को ओपन करना चाहते हैं तो ये हमारे पास control plus alt plus V, हम दबा के देख लेते हैं इसको। लो, ये आपके सामने विंडो नहीं हुई open, control plus alt plus V, भैया हो नहीं रही है, कंट्रोल प्लस आल्ट प्लस वी। ये कब होगी, ये होगी अभी, रुको। ये हमने डेटा को कॉपी कर लिया, कंट्रोल सी। अब उसके बाद अगर मैं कंट्रोल आल्ट प्लस वी दबाता हूँ तो देखो आपको स्क्रीन के ऊपर कुछ दिखाई देगा।
अभी यह क्या कहता है कि जो कंटेंट आपने कॉपी करा है उसको आप पेस्ट करना चाहते हो तो किस फॉर्मेट के अंदर करना चाहते हो? क्या आप उसको माइक्रोसॉफ्ट वर्ड डॉक्यूमेंट ऑब्जेक्ट की तरह करना चाहते हो, क्या उसको फॉर्मेटेड टेक्स्ट आरटीएफ की तरह करना चाहते हो, अनफॉर्मेटेड टेक्स्ट की तरह करना चाहते हो, पिक्चर की तरह करना चाहते हो एज ए मेटा फाइल, या फिर HTML फॉर्मेट के अंदर करना चाहते हो, या फिर अनफॉर्मेटेड यूनिकोड टेक्स्ट की तरह उसको आप क्या करना चाहते हो, पेस्ट करना चाहते हो। तो पेस्ट स्पेशल बटन को आप यूज़ करके शॉर्टकट की उसकी क्या होगी, कंट्रोल प्लस में आल्ट प्लस में वी, कंट्रोल प्लस में आल्ट प्लस में वी, और आप अपने टेक्स्ट को यहाँ पर सेव कर सकते हो। अब क्या कहता है कि switching between portrait and landscape mode involve the header and footer tool bar, print layout view, या फिर पेज सेटअप डायलॉग बॉक्स, या नन ऑफ द अबव। अब ये बताओ कि पेज लेआउट की बात कर रहे हैं यहाँ पर, पेज लेआउट के अंदर हमने ओरिएंटेशन को देखा था, तो इसका मतलब है कि वो किसके अंदर मिलेगा, प्रिंट में तो मिलने से रहा, हेडर फुटर का उससे कोई सवाल ही पैदा नहीं होता, और नन ऑफ द अबव है नहीं क्योंकि आंसर हमारे पास सी है यहाँ पर, ठीक है। अब यहाँ पर देखो पेज सेटअप के अंदर गए, ये पेज सेटअप हमारा कहाँ ओपन होता है, ये हमारा ओपन होता है लेआउट के अंदर, और किस लेआउट के अंदर होता है, पेज लेआउट के अंदर। अब वहाँ पर आपके पास तीन ऑप्शंस आते हैं, मार्जिन का, पेपर का और लेआउट का। अभी मार्जिन ओपन है तो मार्जिन के बारे में पढ़ लो कि टॉप से आप कितना मार्जिन रखना चाहते हो, यानी कि गैप कितना रखना चाहते हो, लेफ्ट से कितना रखना चाहते हो, गटर से कितना रखना चाहते हो। गटर का मतलब क्या है, जब हम बाइंडिंग के लिए यूज़ करेंगे तो वहाँ पे एक्स्ट्रा मार्जिन देना पड़ेगा हमें, तो वहाँ पर उस मार्जिन को हम क्या कह देते हैं, गटर मार्जिन कह देते हैं। अब बॉटम से कितना देना चाहते हो, राइट से कितना, और गटर की पोजीशन क्या होनी चाहिए। आप अपनी फाइल को बाइंड करना चाहते हो, स्पाइरल करवाना चाहते हो, तो लेफ्ट से करवाना चाहते हो या राइट से करवाना चाहते हो, तो वो पोजीशन भी हमसे पूछी जाती है इसके अंदर। फिर कहता है कि जो ओरिएंटेशन है पेज का हम किसके अंदर करते हैं, जनरली हम अपना जो प्रोजेक्ट निकालते हैं उसका ओरिएंटेशन हमारा हमेशा पोर्ट्रेट मोड के अंदर होता है, क्योंकि पेज लंबा होता है और उस लंबे पेज के ऊपर हमारा कंटेंट कुछ ऐसे लिखा रहता है। अगर हमें लैंडस्केप मोड करना है तो हमें क्या करना पड़ेगा, हमारा जो कंटेंट है उस पर ऐसे ना छपके, कैसे छपके आएगा इसके ऊपर, कुछ ऐसे ऐसे प्रिंट होकर आएगा। तो इस चीज़ को हम क्या कह देते हैं, लैंडस्केप मोड कह देते हैं। फिर यहाँ पर आ गई बात पेजेस की कि मल्टीपल पेजेस को यूज़ करना है, नॉर्मल करना है या क्या करना है। यहाँ पर आ गया प्रीव्यू की जो डॉक्यूमेंट आप टाइप करना चाहते हो, जो प्रिंट करना चाहते हो, वो आपका कैसा दिखाई देगा। और फिर बात आ गई कि अब इसको आप कहाँ पे अप्लाई करना चाहते हो, क्या पर्टिकुलर एक पेज के ऊपर करना चाहते हो या फिर आप पूरे के पूरे होल डॉक्यूमेंट के ऊपर करना चाहते हो। ये बात हमारी किसने बता दी, किसने बता दी, पेज लेआउट के अंदर पेज सेटअप ने बता दी। ये बात हमारी पेज लेआउट के अंदर पेज सेटअप ने बता दी। इतनी बात क्लियर है।
तो इसके लिए हमें कहाँ जाना पड़ रहा था, पेज लेआउट के अंदर। अब कहता है कि where can you change the vertical alignment. Vertical alignment क्या होती है भैया? वर्टिकल अलाइनमेंट तो कुछ ये होती है, और इसको चेंज करने के लिए हमें किसके अंदर जाना पड़ेगा? अलाइनमेंट पढ़ के आए हो, मार्जिन देखी थी ना यहाँ पर, दोबारा से देख लो। अब यहाँ पर पेपर के अंदर मार्जिन यहाँ पर देख ली थी, अब मार्जिन के बाद यहाँ पर पेपर के अंदर क्या देखोगे, अलाइनमेंट या फिर लेआउट के अंदर। तो यहाँ पर ही आपको ऑप्शन मिल जाता है हमारा किसका, अलाइनमेंट का। तो इसका आंसर हो जाएगा वर्टिकल अलाइनमेंट हमारी किसके अंदर होती है, पेज सेटअप डायलॉग बॉक्स के अंदर, पेज सेटअप डायलॉग बॉक्स के अंदर ही होती है। <clears throat> लेआउट में गए, लेआउट में हमारे पास क्या आया, देखो यहाँ पर आ गया वर्टिकल अलाइनमेंट। और इसको कैसी करना चाहते हैं, टॉप से करना चाहते हैं, सेंटर में, जस्टिफाइड या बॉटम। जस्टिफाइड का मतलब होता है कि अगर आप टॉप और बॉटम की बात कर रहे हो तो दोनों तरफ से बराबर लेके चलेगा, लेफ्ट राइट की बात करोगे तो लेफ्ट राइट से बराबर चलेगा। और सेंटर का मतलब क्या आता है कि चारों तरफ से सेम पोजीशन, सेम डायमेंशंस को छोड़ के, मार्जिन को छोड़कर वो आपका टेक्स्ट वहाँ पर आ जाता है। तो ये हमारा लेआउट के अंदर होता है। फिर बात करते हैं कि a dash is a collection of pre defined design elements and colour schemes. अब भैया प्री डिफाइंड डिज़ाइन एलिमेंट्स किसके अंदर होता है? पावर पॉइंट के अंदर हम पढ़ के आए थे थीम के बारे में। थीम क्या थी? एक पेज का सेटअप कर दिया कि उसके अंदर जितने भी मल्टीपल पेज होंगे उनके ऊपर जो टेक्स्ट होगा वो कुछ इस डिज़ाइन के अंदर लिखा रहेगा। तो आप अगर इस थीम को सिलेक्ट करते हो तो यहाँ पर जो पेज है उसके ऊपर शेडेड पोर्शन मिलेगा, यहाँ पे कलर्ड मिलेगा, यहाँ पे फूल पत्तियाँ बनेंगी, यहाँ पे फूल पत्तियाँ बनी हुई दिखाई देंगी और ये टेक्स्ट हमारा अलग डिज़ाइन से लिखा होगा। तो इसी चीज़ को यहाँ पे क्या कहा है इन्होंने, थीम कहा है। अब इस थीम को यूज़ करके आप क्या क्या कर लोगे वो सारी की सारी जानकारी यहाँ पे लिखी है। Theme is a collection of pre defined design elements. Pre defined design elements यानी कि पहले से ही उसके अंदर डिजाइनिंग कर दी गई है आपके लिए, केवल आपको उठाना है, क्लिक करना है और उसको यूज़ करना है। एंड कलर स्कीम्स, अब इसके अंदर जो टेक्स्ट है वो ब्लू कलर का निकल के आएगा, वॉयलेट कलर का निकल के आएगा, पर्पल कलर का निकल के आएगा, वो सारी की सारी चीज़ें। अब जो थीम है उसके बारे में देख लो, क्योंकि ऐसे क्वेश्चंस हमारे एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं कि themes provide a complete design for our document. ठीक है, जो अपना डॉक्यूमेंट है उसके लिए करते हैं, इंक्लूडिंग बैकग्राउंड भी, डिजाइन्स भी, फॉन्ट स्टाइल भी, कलर्स भी और लेआउट्स भी। तो थीम के अंदर क्या क्या होता है, यानी कि सब कुछ तैयार करके देना आपको। Change the dash to create a document in wide format. अगर डॉक्यूमेंट को हम वाइड फॉर्मेट के अंदर क्रिएट करना चाहते हैं तो चेंज क्या करना पड़ेगा, पेज ओरिएंटेशन को चेंज करना पड़ेगा, क्योंकि ओरिएंटेशन के अंदर ही हमारा क्या है, पोर्ट्रे मोड है और क्या है हमारा लैंडस्केप मोड, और क्या होता है हमारा लैंडस्केप है मोड, ठीक है। अब बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो ये कहता है dash formatting is the process of changing the way letters, numbers, punctuation marks and symbols appear on the screen and in print. अरे भैया सबसे आसान है, बी आंसर होता है इसका। क्यों होता है? क्योंकि जो कैरेक्टर फॉर्मेटिंग है हमारी, यह हमारा प्रोसेस होता है किसका, चेंजिंग द वे लेटर्स। अब लेटर को आप किसी और वे के अंदर दिखाना चाहते हो, मानो कि यहाँ पर एरियल का यूज़ कर रहे थे, फिर आपने यूज़ कर लिया टाइम्स न्यू रोमन का, फिर आप कहते हो कि नहीं मुझे ये भी पसंद नहीं आ रहा, मैं यूज़ करूँगा कैलिब्री का। तो कैरेक्टर की फॉर्मेटिंग ही तो कर रहे हो यहाँ पर। नंबर्स को आप चेंज कर सकते हो, पंक्चुएशन मार्क्स के डिज़ाइन को, सिम्बल्स को, इन सबको आप स्क्रीन के ऊपर जो अपीयर होता है उन सबको आप चेंज कर सकते हो, प्रिंट कर सकते हो। तो ये हो गया हमारा कैरेक्टर, इसका आंसर। यहाँ पे क्या लिख रहा है कि character formatting is Word allows us to format text dozens of way, dozens of way के अंदर, यानी कि वहाँ पे जितनी भी लैंग्वेजेस, जितने भी टाइप्स हमें दी गई हैं उनके अंदर हम अपने टेक्स्ट को चेंज कर सकते हैं। अब कहता है कि जो वर्ड काउंट, हमारे जो डॉक्यूमेंट होता है उसके अंदर लेफ्ट में आपको वर्ड काउंट दिखाई देता है कि कितने वर्ड्स लिखे हैं, तो उसके अंदर वो क्या-क्या काउंट करता है, क्या वो वर्ड्स वर्ड्स को काउंट करता है या कुछ और भी चीज़ें काउंट करता है। तो वो करता है लाइंस को भी काउंट, कि एक डॉक्यूमेंट के अंदर टोटल नंबर ऑफ कितनी लाइंस हैं, एक डॉक्यूमेंट के अंदर टोटल नंबर ऑफ कितने कैरेक्टर्स लिखे गए हैं, एक डॉक्यूमेंट के अंदर टोटल नंबर ऑफ पैराग्राफ्स कितने हैं। तो ये तीनों चीज़ों को वो करता है, ऑल ऑफ द अबाव इसका आंसर हो जाएगा, वर्ड काउंट का काम, ठीक है। Which operation you will perform if you need to move a block of text. अब आप एक ब्लॉक ऑफ टेक्स्ट को क्या करना चाहते हो, ब्लॉक ऑफ टेक्स्ट क्या होता है? ब्लॉक ऑफ टेक्स्ट होता है हमारा पैराग्राफ। पैराग्राफ को भी हम ब्लॉक ऑफ टेक्स्ट कह सकते हैं। अगर उसको आप क्या करना चाहते हो, मूव करना चाहते हो, तो आप कौन सा ऑप्शन यूज़ करोगे? तो भैया आप उसको मूव करना चाहते हो ना, यहाँ पर रखना तो नहीं चाहते। मूव करने का मतलब क्या है कि आपका डुप्लीकेट आप नहीं बनाना चाहते, यानी कि कॉपी करने का तो कोई सवाल ही पैदा नहीं है, ठीक है। अगर आप डुप्लीकेट बनाते जब आप कहते हैं यहाँ पर कॉपी, लेकिन आप डुप्लीकेट बनाना नहीं चाहते, तो आप क्या करोगे, कट करोगे, फिर उसको वहाँ से ले जाके दूसरी जगह पर पेस्ट कर दोगे, ठीक है। तो बी ऑप्शन इसके लिए करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब कहता है कि control plus V is use to, control plus V किस लिए होता है, पेस्ट करने के लिए। देखते हैं किसको पेस्ट करता है ये। पेस्ट करता है टेक्स्ट को in the beginning of document. क्या ऐसी बात होती है? जब भी आप कंट्रोल वी दबाते हो तो जितना भी डेटा आप कट करके लेकर आए होगे कंट्रोल एक्स से या कंट्रोल सी से कॉपी करके लाए होगे, और आप पचासवें पेज के ऊपर हो, तो क्या वो सीधा पहले पेज की बिगनिंग में जाके कॉपी कर देता है? नहीं, काट दो आंसर, है ही नहीं तो हम क्यों मान लें इसको।
हम है ही नहीं तो काहे मान ले जी। फिर कहता है कि पेस्ट करता है इमेजेस इमेजेस को बिगिनिंग में, नहीं जी ऐसी भी बात नहीं है, जहाँ मन करता है वहाँ करता है ये तो। फिर कहता है कि पेस्ट करता है tables at the middle of document. क्या कहता है कि पेस्ट करता है tables at the middle of document. तो भैया यहाँ पर भी ये बात गलत हो गई, तो इसका आंसर हो गया नन ऑफ दी अबाव। इसका आंसर क्या हो गया, नन ऑफ दी अबाव। अब बात करें अगले क्वेश्चन की, तो चलिए। फिर कहता है कि द डैश और टाइप फेस। अब टाइप फेस किसके लिए यूज़ करते हैं हम? फॉन्ट्स के लिए करते हैं। टाइप फेस किसके लिए करते हैं? फॉन्ट्स के लिए। अब फॉन्ट्स जो होते हैं उनके तो टाइप फेस होते हैं अलग अलग, ठीक है। तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा हमारा फॉन्ट। आगे बात करते हैं, columns dialog box can be opened from. अब कॉलम डायलॉग बॉक्स को हम कैसे कैसे ओपन कर सकते हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा format menu column sub menu, ठीक है। फॉर्मेट में जाकर double click on column space in ruler, ठीक है, कर सकते हैं। Column dialog box, column dialog box कौन से होते हैं भाई? ये डायलॉग बॉक्स देखो जो हमारे ऊपर हमने पढ़े थे ना कि अगर मैं यहाँ पर क्लिप बोर्ड का यूज़ कर रहा हूँ तो क्लिप बोर्ड के पास यहाँ पे एक एरो बना रहता है, वो हमारा क्या है, डायलॉग बॉक्स ओपन करने का मेथड है, वे है। अगर हम इस पर क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे एक डायलॉग बॉक्स ओपन होकर आएगा। अगर press alt plus O plus C कर दें, बिल्कुल जी हो जाएगा, तो all of the D, all of the above इसका सही आंसर हो जाएगा। You can delete spelling and grammar error by, भैया स्पेलिंग की बात करी है, एफ सेवन पे चलते हैं सबसे पहले, प्रेस एफ सेवन दबाते हैं, बाकी बाद में देखेंगे। फिर कहता है कि ग्रामर एरर्स को भी डिटेक्ट कर सकते हो, डिटेक्ट करने की बात कही है, करेक्ट करने की बात नहीं करी। इसका मतलब है कि प्रेस एफ सेवन से हम जो भी हमारी स्पेलिंग गलत हैं उसके लिए हम जा सकते हैं। एफ सेवन से हम क्या जाते हैं, स्पेल चेक। एफ सेवन क्या करता है, स्पेल चेक करता है। क्या करता है, स्पेल चेक करता है। आगे बात करें तो how can you break the current column. एक करंट कॉलम को ब्रेक करने के तरीके कौन से होते हैं भैया? एक कॉलम यूज कर रहे हो आप, उस कॉलम को ब्रेक करने का तरीका क्या है? आपने क्या करा, कंट्रोल दबाया, शिफ्ट दबाया, एंटर दबाया, आपका कॉलम टूट जाएगा। कंट्रोल प्लस में शिफ्ट प्लस में enter key is use to break the current column. जो करंट कॉलम आप यूज कर रहे हो उसको तोड़ने के लिए हमें कंट्रोल शिफ्ट एंटर दबाना पड़ता है। How can you disable extended selection mode. Extended selection mode को आप कैसे वो कर सकते हो? ई एस सी दबाओ, सीधा काम खत्म करो। Extended selection mode and when you cut, copy और फॉर्मेट द सिलेक्शन और प्रेस ई एस सी। तो ये जितने भी काम हैं आप कर सकते हो। इनके अलावा कट, कॉपी, फॉर्मेट, ठीक है।
To instruct Word to stop bulleting paragraph do any of the following except, इनके अलावा आप क्या नहीं कर सकते, फॉलोइंग एक्सेप्ट, ठीक है, यानी कि ये तो कर सकते हो लेकिन इनके अलावा क्या नहीं कर सकते। जो बुलेट है, हम क्या करते हैं कि एक बार बुलेट का यूज़ कर लिया लेकिन उसको बंद करना चाहते हैं, बार बार बुलेट आ रहा है तो उसको कैसे यूज़ करेंगे, कैसे बंद करेंगे उसको। तो अगर press the enter key twice, अगर हम दो बार एंटर की दबाएंगे तो यहाँ पर बुलेट ए बी तो चल रहे थे, दो बार दबाया सी डी आ गया, तो क्या ये बंद हो गए? नहीं जी, एंटर दबाने में तो बुलेट्स आते ही आते हैं। अब यहाँ पर बुलेट्स की बात करिए तो आप इन डॉट्स को ले लो, फिर कहोगे सर ये बुलेट नहीं नंबर है ये तो। फिर कहते हैं click the undo button on the standard tool bar, बिल्कुल जी अगर कर देंगे हम तो ये हो जाएगा, सही बात है। Press the back space key to remove the bullet, नहीं, ठीक है, ये भी नहीं हो सकता, ये भी नहीं हो सकता। Click the bullet button on the formatting tool bar, ये भी नहीं हो सकता। हमें क्या नहीं करना है, except do any of the following except, इसके अलावा हम बाकी सब कुछ कर सकते हैं, ठीक है। कि प्रेस द बैक स्पेस की, कौन सा था, ये था ना, click the undo button on the standard tool bar, click the undo button, इसके अलावा हम बाकी सारे कर देंगे, हमारा काम बन जाएगा। लेकिन ये नहीं करना है हमें, ये ध्यान से पढ़ना है कि वो चाहता क्या है। उसने कहा है एक्सेप्ट, यानी कि इसके अलावा, इसके अलावा एक्सेप्ट, ये काम करोगे तो क्या होगा, ये काम नहीं करोगे तो क्या होगा। Which of these tool bars allow changing of fonts and their sizes. अब कौन सा टूल बार चेंज करने देता है भैया, फॉर्मेटिंग वाला ही तो फॉर्मेट करने देगा। फॉर्मेटिंग का मतलब क्या होता है, फॉर्मेट करना। आप डॉक्यूमेंट को फॉर्मेट करना चाहते हो, आप अपने टेक्स्ट को फॉर्मेट करना चाहते हो, आप अपनी पिक्चर को फॉर्मेट करना चाहते हो, आप अपनी पेन ड्राइव को फॉर्मेट करना क्या चाहते हो, उसको कुछ और देना चाहते हो ना, तो फॉर्मेट का मतलब क्या हो गया, फॉर्मेटिंग ही तो करोगे। To view headers and footer you must switch to, header footer को स्विच करने के लिए हमें किस में जाना पड़ेगा भैया, या तो print layout view, print layout view, print layout view, हाँ पेज लेआउट के अंदर जा सकते हैं या मोड के अंदर, दोनों के अंदर जा सकते हैं, बी और सी। हाँ तो इसका आंसर हो गया बोथ बी एंड सी, तो डी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर हो गया। कंट्रोल प्लस सी कॉपी करने के काम आती है, सबको पता है। आगे चलते हैं, कंट्रोल प्लस क्यू, क्यू का काम क्या होता है, कंट्रोल प्लस क्यू का, तो ये करती है रिमूव पैराग्राफ फॉर्मेटिंग। पैराग्राफ की जो फॉर्मेटिंग होगी उसको रिमूव करने के लिए लाइन स्पेस को, पैराग्राफ स्पेस को, इन सब को रिमूव करने का काम कौन करता है, हमारा कंट्रोल प्लस में क्यू, ठीक है।
बैकग्राउंड कलर और effects applied on a document is not visible in. Background colour और effects applied on a document is not visible in, किसके अंदर नहीं होता? प्रिंट प्रीव्यू के अंदर एप्लीकेबल नहीं होता, वहाँ पे हमें टेक्स्ट की पोजीशन दिखाई देती है केवल और केवल। अब बात करते हैं shortcut control plus R. R की बात अभी ऊपर करके आए थे हम, ये क्या करता है? राइट अलाइन के काम करता है, किसको? पैराग्राफ को। फिर बात करते हैं when Word flags a possible spelling और grammar error it also changes the mark on the spelling and grammar status icon to a. किसके अंदर चलेगा? ये ग्रीन एक्स में कर देगा हमारे हिसाब से, तो ये आ गया ना ग्रीन एक्स में, नहीं green cross. When word flag, when Word flags a possible spelling, when Word flags a possible spelling और error, grammar error, it also changes the mark on the spelling and grammar status icon to a. तो इसका आंसर हो जाएगा रेड, इसका आंसर हो जाएगा रेड। फिर कहता है कि which of the following is not a font style. Font style कौन सी नहीं होती भैया? Font style superscript font style नहीं होती है हमारी। काहे नहीं होती? नीचे आंसर लिखा है a superscript is a character, symbol और number set slightly above the normal line of text. ठीक है, सुपरस्क्रिप्ट क्या होती है, सबस्क्रिप्ट क्या होती है? सुपरस्क्रिप्ट का मतलब हो गया एक्स की पावर टू, सबस्क्रिप्ट का मतलब हो गया एक्स टू। ये इसको हम क्या कहते हैं? सबस्क्रिप्ट। इसको कहते हैं सुपर, सुपर माने ऊपर। ठीक है, तो बोल्ड भी हमारी क्या है? फॉन्ट स्टाइल है, इटैलिक भी और रेगुलर भी, ये हमारी फॉन्ट स्टाइल होती है। सुपरस्क्रिप्ट हमारी फॉन्ट स्टाइल नहीं होती। तो यहाँ पर देखोगे तो यहाँ पर आ गया regular italic bold bold italic. इसके अंदर क्या क्या आ गया? Regular italic bold bold italic, size आ गया आठ से और मैक्सिमम साइज हमारी बहत्तर तक जाती है। ठीक है, अगर हमारे स्क्रॉल बार के अंदर देखेंगे तो ये हमारे को सेवेंटी टू तक दिखाई देगी। यहाँ पर फिर हमारी बॉडी हेडिंग आबादी और ये सब कुछ आ गई। फिर इसके बाद कहते हैं कि जो इफेक्ट्स यूज़ कर रहे हैं, इफेक्ट्स के अंदर हमारी सुपरस्क्रिप्ट भी आती है, सबस्क्रिप्ट भी आती है, स्ट्राइक थ्रू भी आता है, यानी कि जो वर्ड लिखा है हमारा उसके ऊपर हमारा लाइन बनी आ जाए, उसको हम क्या कहते हैं? Strike through. The other col hash are inactive when you have select three columns, how will you activate those boxes. अब दोज बॉक्सेस को एक्टिवेट करने का क्या तरीका है भैया, ये तो हमें भी नहीं आता। Double click on spacing box, ठीक है, double click on inactive col, remove mark from line between check box या remove mark from equal column width check box. तो भैया इसके बारे में तो पढ़ लो क्या लिखा है ये। Remove mark from equal column width check box to activate inactive other columns. क्या है ये? इक्वल कॉलम्स विड्थ, ठीक है।
तो option remove mark from equal column width check, the other col hash are inactive when you have select three column, how will you activate. तो भैया ये क्या कह रहा है कि अगर आप कॉल हैश का यूज़ कर लेते हो यहाँ पर, ठीक है, जो कॉल हैश है हमारा वो इनएक्टिव है, जिसकी वजह से जो आपके तीन कॉलम्स हैं वो एक साथ मर्ज हैं। You have selected three columns, how will you activate those boxes. तो उन बॉक्सेस को एक्टिवेट करने का मतलब क्या है कि यहाँ पे आप क्या कर दोगे, रिमूव करोगे मार्क को, कहाँ से, from equal column width check box से, equal column width check box से। तो इसका आंसर हो गया हमारा, कहाँ हो गया आंसर, हाँ डी आंसर हमारा इसका आंसर हो गया। From where you can access save command, access command save करने के लिए एक्सेस कमांड को कहाँ से कर सकते हैं हम, नन ऑफ द अबाउ ये भाई इसका आंसर। तो होम टैब से थोड़ी ना करते हैं, फाइल फाइल कहीं दिखाई नहीं दे रही हमें, फाइल टैब लिखी होती तो हम मान लेते, लेकिन नहीं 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 अभी नहीं। How can you remove tab stop markers from ruler, और इसको करने का तरीका क्या होता है, drag the tab stop marker out of the ruler, हटा दो भैया, फेंक दो निकाल के। कंट्रोल प्लस एम, भैया कंट्रोल प्लस एम पावर पॉइंट के अंदर पढ़ के आए थे, जल्दी से बताओ। वहाँ पे कुछ और काम कर रहा था, यहाँ पे कुछ और काम करेगा, वहाँ पे क्या करेगा, ये वाला ऑप्शन लेफ्ट इंडेंट कर देगा किसी भी चीज़ को, ठीक है। इंडेंट करने का काम कर रहे थे ना, ऊपर इंडेंट के बारे में पढ़ के आए थे। Which of the following is not available on the ruler of M S Word screen. अब जो रूलर होती है, जो स्केल हम यूज़ करते हैं MS WORD के अंदर, उसके अंदर क्या क्या नहीं होता, टैब स्टॉप बॉक्स होता है, ठीक है, लेफ्ट इंडेंट होती है, राइट इंडेंट होती है, सेंटर इंडेंट होती है। सेंटर इंडेंट कहाँ से कर दोगे भाई, तो डी ऑप्शन इसका सही है। In Word the default alignment for paragraph, default alignment कहाँ पर होती है, तो डिफ़ॉल्ट अलाइनमेंट कहाँ से होती है भैया, हमेशा करते हैं तो लेफ्ट अलाइंड होता है, लेफ्ट से करते हैं, क्योंकि हम लिखते हैं टेक्स्ट को कहाँ से करते हैं, लेफ्ट से लिखना शुरू करते हैं। और flush margin at the left edge and uneven edges at right edges, ठीक है, तो ए ऑप्शन इसका सही आंसर हो जाएगा। In M S Word control S is use to, control S किस लिए होता है, साइज के लिए होता है शायद, नहीं, सेव के लिए होता है। आगे चलते हैं, कंट्रोल प्लस डब्ल्यू, डब्ल्यू का काम क्या है भैया, save and close document, save करना और डॉक्यूमेंट को क्लोज करना। हम क्या करते हैं, पहले कंट्रोल एच दबाएंगे, फिर हम दबाएंगे अल्ट फोर, क्या है ऐसा पॉसिबल है? नहीं। कंट्रोल प्लस में डब्ल्यू दबाइए, पहले डॉक्यूमेंट को आपके को ये सेव करेगा, फिर उसके बाद उस डॉक्यूमेंट को क्लोज करेगा, फिर वो आपको टाटा बाय बाय करेगा।